नमस्कार, बहुत स्वागत है ज्योतिष जराहट के कार्यक्रम में। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. आज का दिन बीमारी और कर्ज के नाम। कुंडली का एक योग जो दर्शाता है, जो बताता है, जो संकेत देता है, जो कारण नहीं बनता, सिर्फ संकेत देता है कि अमुक व्यक्ति, अमुक महिला जीवन में अपने बहुत सारा कर्ज ले लेगी, बहुत सारे कर्ज में डूब जाएगा, बहुत सारा, बहुत सारी बीमारियां जकड़ लेंगी। मित्रों, कुंडली में वैसे तो छठा भाव इस सब के लिए जिम्मेदार होता है, कुंडली का सिक्स हाउस इन सब के लिए जिम्मेदार होता है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ शोध आपके एस्ट्रो फ्रेंड का आज आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। और जब आप अगर ज्योतिष के जानकार हैं और कुंडली में कुछ देखेंगे तो हम डैम श्योर कहते हैं कि आप जरूर इसके लिए परेशान होंगे और आप इसके लिए उलझ जाएंगे। आपको लगेगा कि ये क्या हो रहा है, आपको महसूस होगा कि ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि आप इस तरह की चीजों से जूझ रहे हैं। आप पर इस तरह के छठे भाव के स्वामी ग्रहों का प्रभाव खतरनाक तरीके से बढ़ रहा है। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, मैं आपको उपाय भी बताऊंगा, मैं आपको प्रयोग भी बताऊंगा। आपको बस सोच समझ करके उस उपाय को करना। देखिए, आपकी कुंडली का महादशानाथ, जैसे मान लीजिए आपकी शनि की दशा है और शनि आपकी कुंडली में चतुर्थ भाव में बैठा है, ठीक। अब महादशानाथ चतुर्थ भाव में आ गया तो महादशानाथ के उस चतुर्थ भाव को हम लग्न बना लें, ठीक, उस जगह को लग्न मान लें, चतुर्थ भाव लग्न हो गया। अब यहां से छठे का स्वामी, मतलब नाइन्थ हाउस का स्वामी महादशानाथ जहां बैठा है वहां से छठे भाव के स्वामी की स्थिति पर आपके जीवन में कर्ज और ऋण, मतलब कर्ज और बीमारी, कर्ज ऋण तो एक ही चीज है, ऋण और बीमारी, रोग निर्भर करेगा। छठा तो कर ही रहा है, लग्न से छठा कर रहा है, यह भी अपना प्रभाव 30-35% तक डालता है। महादशानाथ से षष्ठेश कैलकुलेट कर लीजिए, महादशानाथ से षष्ठेश समझ लीजिए और उसके अनुसार कदम बढ़ाइए। अगर वो बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है तो भैया कर्ज और बीमारी पीछा ही नहीं छोड़ने वाली है। भाई आप लोग के सामने रिजल्ट होगा कि आपकी क्षमता कुछ नहीं है। अचानक से मेरे पास जो केस आते हैं उसी में से मैं एक दो दृष्टांत देता हूं, प्रसंग बताता हूं। हाउस वाइफ हैं, दिल्ली में बड़ा चलता है ये सब। आस पड़ोस की आठ दस महिलाएं मिल करके कमेटी शुरू कर देती है। दो हज़ार चार हज़ार अपना महीने का जो बचता है इधर उधर से बाएं दाएं महिलाएं करती हैं। आप आप कमेटी चला रही हैं। अचानक से एक महिला उसमें से दूसरे तीसरे महीना सारा पैसा लेके फुर्र हो जाती है रातों रात। अब आप पर आठ दस लोगों के पैसे का दबाव पड़ गया। आठ दस कमेटियां जा चुकी थी, एक व्यक्ति का चालीस पचास हजार चला गया था, दस लोग हैं, अब पाँच सात लाख रुपए फंस गए आपके। अब आप दीजिए अपनी जेब से। तो कहने का तात्पर्य यह है कि बिन मतलब के एक रत्ती मतलब नहीं है, फंस गए आप, क्या कर सकते हैं? आपके हाथ में कुछ भी नहीं है, माइनस परसेंट भी आपके हाथ में नहीं है। आपको उलझना ही उलझना है, क्योंकि आपने सोचा थोड़ी ना था, हो गया, क्या कर सकते हैं आप। ठीक इसी प्रकार से कुछ बीमारियां भी होती हैं जो बिन बुलाए मेहमान की तरह आपके शरीर में लग जाती हैं, तो बस लगे जाती हैं। यहां पर भी महादशानाथ से छठे भाव का स्वामी जिस भी स्थिति में रहेगा वही स्थिति आपकी बनने वाली है। महादशानाथ से छठे भाव के स्वामी के अनुसार आप अपने जीवन में कर्ज और ऋण पाते हैं। बार बार कर्ज और ऋण एक ही चीज बोलता हूं, कर्ज और बीमारी पाते हैं। अब हम आपको एक प्रयोग बताते हैं, महज एक मिनट का प्रयोग। ये योग आपने जाना और इसको कैलकुलेट करके आप देखिएगा अपनी अपनी कुंडली में, आपको निश्चित रूप से 110% एकदम सटीक लगेगा कि हाँ ऐसा हो रहा है। प्रयोग बहुत आसान सा है। एक मिट्टी का बर्तन ले लीजिए, जैसे कुल्हड़ आदि होता है, उसमें गुड़ डालिए और देशी घी थोड़ा सा, मात्रा बहुत हल्का हल्का करिएगा। दोनों चीज़ें डालने के बाद एक गरम जलता हुआ कोयला डाल दीजिए इसमें, कच्चा पक्का कोई भी कोयला, बस जलता हुआ डाल दीजिए।
हमको आग डालना है तो कपूर भी डाल सकते हैं, कोयला कपूर कोई मतलब दिक्कत नहीं है, कुछ भी डाल सकते हैं। दोनों मत डालिएगा, बस इतना दिक्कत है। अगर आपको कोयला ना मिले तो कपूर यूज कर लीजिए, उसमें क्या है। उसको जलाना है। गुड़ और घी को मिट्टी के एक छोटे से बर्तन में रखिए, एक कपूर डाल के जला दीजिए और इसे एज it is ले जाकर किसी पीपल के नीचे ही रखना है। यही एक शर्त है, ये शर्त सबसे बड़ी शर्त है। विदेश में रहने वाले, ठंडे देशों में रहने वाले लोगों के लिए मुझे पता है प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसे में आप अपने ऐसे लोगों को बोल सकते हैं जिनके घर के आसपास पीपल हो, आपके परिचित रिश्तेदार कोई भी आपके बिहाफ पे ये उपाय करेगा, कुछ न कुछ तो आपको मिलेगा ही। बहुत बहुत शुक्रिया और आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। महाशिवरात्रि के एक विशेष यज्ञ का आयोजन हो रहा है। नीचे दिए गए नंबर पर आप महाशिवरात्रि यज्ञ, ये उनके लिए है जिनकी शादी में भयानक अड़चने आ रही हैं, बाधाएं आ रही हैं, तत्क्षण आप इसमें सम्मिलित हो सकते हैं, इसका लाभ ले सकते हैं। और तीन दिन के अनुष्ठान का शुल्क आपको इसमें जानकारी दे दी जाएगी। मुलाकात भी कर सकते हैं बेंगलोर में आप 21, 22, 23 मार्च को, 24, 25 मार्च अभी फिलहाल 25, 26 फरवरी में फिलहाल तो आप हमसे पुणे में मिल सकते हैं और उसके बाद मुंबई, किसी भी शहर में मिलने के लिए आप जानकारी ले सकते हैं। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।